गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class eleventh biology set paper one का मॉडल क्वेश्चन पेपर। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कुछ सामान्य निर्देश के बारे में। सामान्य निर्देश में नॉर्मली बताया गया है कि जितने भी क्वेश्चन है आप लोग को खुद से आंसर को लिखना है। टोटल प्रश्न की संख्या उन्नीस है। एक से लेकर के सात तक का जो क्वेश्चन है उसमें आप लोग को अति लघु प्रश्न देना है, प्रश्न का उत्तर देना है। एक नंबर का क्वेश्चन रहेगा जो कि नॉर्मली आपको तीन सॉरी पाँच क्वेश्चन अटेंड करना है, ठीक है। एक से लेकर के सात में सात क्वेश्चन रहता है जिसमें से आप लोग को पाँच क्वेश्चन अटेंड करना है। एक एक मार्क्स का रहेगा, पाँच मार्क्स, ठीक है। इसमें पाँच मार्क्स आप लोग को मिलेगा। वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है। क्वेश्चन एट से लेकर के फोर्टीन नंबर का जो रहेगा आपका लघु उत्तरीय प्रश्न रहेगा। पाँच क्वेश्चन अटेंड करना है, पचास नंबरों में सॉरी पचास शब्दों में क्वेश्चंस को लिखना है, ठीक है ना, आंसर। और तीन तीन मार्क्स का आंसर रहेगा, ठीक है ना, तीन तीन मार्क्स का रहना चाहिए, तीन तीन नंबर का मिलेगा आप लोग को, हर एक क्वेश्चन का मार्क्स तीन नंबर मिलेगा। नेक्स्ट आपका फिफ्टीन से लेकर के नाइनटीन तक का जो क्वेश्चन है वो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेगा, जिनमें से आप लोग को तीन क्वेश्चन अटेंड करना है और एक एक सौ शब्दों में लिखना है। पाँच पाँच नंबर का वो क्वेश्चन रहेगा, राइट। चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि तीन खंडों में रहेगा आपका क्वेश्चंस ए बी और सी। पहला क्वेश्चन है कि पादप हार्मोन क्या है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं पादप हार्मोन किसे कहते हैं। तो पादप हार्मोन ऐसा हार्मोन होता है, ठीक है, जो कि पौधों को जीवित रखने में, उनके बैलेंस को बनाए रखने में, उनके फलने में फूलने में, ठीक है ना, मदद करता है। जिस तरह से मनुष्य के शरीर में ग्लैंड होता है जिससे हार्मोन सेक्रेट होता है, ठीक है, उसी तरह प्लांट के बॉडी में कुछ ऐसे अंगक होता है जहाँ से हार्मोन स्रावित होता है। लेकिन प्लांट बॉडी के अंदर में कोई ग्लैंड नहीं होता, कोई ग्रंथि नहीं होता, ठीक है ना। प्लांट बॉडी में कोई एक ऐसा अंगक होता है वहाँ से हार्मोन स्रावित होता है। तो हार्मोन का काम क्या है? हार्मोन का काम है कि पौधों के शारीरिक कार्यों में मदद करवाना, जैसे कि फलना फूलना बढ़ना, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग को इस तरह से लिखना है कि हार्मोन एक प्रकार का ऐसा पिगमेंट होता है, ठीक है ना, जो पौधों के शारीरिक कार्यों को करने में मदद करवाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू जैसे कि है आपका कि परपोषी से आप क्या समझते हैं, ठीक है, हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिएंट्स। तो परपोषी ऐसा पोषण को बोलते हैं जो अपने भोजन के लिए किसी दूसरे पर आश्रित होता है, ठीक है। परपोषी ऐसा पोषण को बोला जाता है जो अपने भोजन के लिए किसी दूसरे पर आश्रित होता है। जैसे कि मनुष्य, मनुष्य एक परपोषी जीव है, ठीक है, जो अपने भोजन के लिए कोई एनिमल या फिर प्लांट पर डिपेंडेंट रहता है। जैसे कि अगला क्वेश्चन है कि श्वसन का क्या अर्थ है, ठीक है, तो इन सब के आंसर को हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं। जैसे कि यहाँ पर बात किया जाए पादप हार्मोन के बारे में यहाँ पे बताया गया है, तो बहुत ज़्यादा हम लोग नहीं लिखेंगे। हार्मोन है कि पादप हार्मोन जिनको फाइटो हार्मोन भी कहते हैं, है ना, ये एक रसायन है जो पौधे में विकसित, पौधे के विकास को नियमित करता है। तो इतने ही दूर तक लिखेंगे, उससे ज़्यादा हार्मोन, हार्मोन के बारे में नहीं लिखना, क्योंकि एक नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू जैसे कि हम लोग देखें कि ये हो गया आपका पोषण। तो पोषण किसे कहते हैं कि वह जीव जिसके शरीर में किसी परजीवी का आश्रय या पोषण मिलता है, है ना, उसे परपोषी कहते हैं, जिसको होस्ट बोला जाता है यहाँ पे। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर टू में आपका, क्वेश्चन नंबर थ्री में जैसे कि बोला गया क्वेश्चन नंबर थ्री कि श्वसन से आप क्या समझते हैं, तो उसका सॉल्यूशन यहाँ पर है कि श्वसन या सांस लेने का अर्थ होता है कि ऑक्सीजन से समृद्ध वायु को अंदर खींचना या ग्रहण करना और कार्बन डाइऑक्साइड से समृद्ध वायु को बाहर निकालना। बस इतना ही आप लोग को लिखना, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। श्वसन का अर्थ इतना ही आप लोग को क्लियर करना है कि सांस, ऑक्सीजन का सांस को अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर निकालना ही श्वसन कहलाता है। अब जैसे कि अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जैसे कि यहाँ पर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर में है आपका कि रुधिर चाप क्या है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में आपका है कि नेफ्रॉन किसे कहते हैं या नेफ्रॉन क्या है। तो रुधिर चाप यानी कि ब्लड प्रेशर है ना, और नेफ्रॉन क्या है, तो आंसर इसका चेक कर लेते हैं। आप लोग का काम है बेस्ट तरीका से नोट्स को बनाते चलिए, ठीक है। चलिए जैसे कि यहाँ पे बीपी के बारे में है, ब्लड प्रेशर के बारे में, तो रक्तचाप क्या है, तो रक्त वाहिनियों की बाहरी झिल्ली पर रक्त संचार, संचार का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह फैलना, रक्त संचार द्वारा डाले गए दबाव, है ना, और, और यहाँ पर प्रमुख जीवन संकेतों में से ये एक है, ठीक है ना। तो रक्त दाब होता है, हम लोग कहाँ तक लिखेंगे, रक्त वाहिकाओं से लेकर के दबाव तक, ठीक है ना। मतलब कि रक्त वाहिकाओं की बाहरी झिल्ली पर रक्त संचार द्वारा डाले गए दबाव को ही रक्तचाप कहा जाता है। बस इतना हम लोग इसका आंसर को लिख देना है, ठीक है। चलिए और अगला क्वेश्चन जैसे कि आप लोग इसको जैसे कि पढ़ सकते हैं रक्तचाप के बारे में, पूरा का पूरा रक्तचाप के बारे में दिया गया है आंसर।
तो इतना ज़्यादा हम लोग नहीं लिखेंगे क्योंकि एक नंबर का आंसर है, एक नंबर का आंसर दो या तीन उससे ज़्यादा लाइन तक नहीं लिखेंगे, राइट। चलिए अब नेफ्रॉन के बारे में यहाँ पे देख लेते हैं कि नेफ्रॉन क्या है। तो नेफ्रॉन किडनी की सूक्ष्म संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है। इतना ही नंबर, इतना ही दूर तक हम लोग लिख सकते हैं, और बहुत ज़्यादा होगा तो इनको भी ऐड कर सकते हैं कि यह एक रीनल, ठीक है, कार्पल्स, कार्पल्सकल और एक रीनल ट्यूब्यूल्स में बना है, ठीक है ना। तो इतना दूर तक हम लोग लिख सकते हैं। और अगर ज़्यादा ना माने मन तो इसको भी लिख सकते हैं कि वृक्क वाहिनी में कोशिकाओं के गुच्छ होता है, तो ये बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, ठीक है ना। एक नंबर के लिए उतना ज़्यादा आप लोग को नहीं लिखना है, बस क्या करना है, नेफ्रॉन से लेकर के क्रियात्मक इकाई है, बस इतना ही दूर तक एक नंबर के लिए आप लोग को लिख देना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेफ्रॉन के बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स में है कि बॉल और सॉकेट संधि कहाँ पाई जाती है। और सतवां नंबर क्वेश्चन है टी एस एच का विस्तार रूप क्या है, ठीक है। तो पहले तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर देखेंगे कि बॉल और सॉकेट संधि कहाँ पाई जाती है। बस एक लाइन में इसका आंसर रहना चाहिए, उतना ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, ठीक है, एक लाइन में। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग को देख रहे होंगे कि बॉल और सॉकेट जोड़ा जो होता है वो एक्चुअल में कहाँ पर पाया जाता है, तो हड्डियों के, जैसे कि जोड़ा फीमर में पाया जाता है, है ना, श्रेणी बंद में पाया जाता है। बस इतना ही लिख देना है कि बॉल और सॉकेट का जो जोड़ा होता है वो जांघों में पाया जाता है और श्रेणी बंद में पाया जाता है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन जैसे कि है आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन कि टी एस एच का फुल फॉर्म। तो टी एस एच का फुल फॉर्म यहाँ पर है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, thyroid stimulating hormone, T S H का full form thyroid stimulating hormone. चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा कि श्वसन गुणांक किसे कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन में भी होगा, ठीक है ना, उसको दिखा देते हैं आप लोग को। क्वेश्चन होगा कि श्वसन गुणांक किसे कहते हैं या फिर सांस, सांस या श्वसन गुणांक। तो यहाँ पे देख लेते हैं सांस या श्वसन गुणांक श्वसन के दौरान मुक्त हुई तथा उपयोग में लाई गई ऑक्सीजन के अनुपात को श्वसन गुणांक कहते हैं, ठीक है। जितना अमाउंट में मुक्त हुआ मतलब कि रिलीज हुआ ऑक्सीजन, और जितना अमाउंट में ऑक्सीजन को लिया गया, इसके अनुपात को, इसके रेशियो को ही श्वसन गुणांक कहते हैं। चलिए अब अगेन हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। ये आपका एट नंबर का श्वसन गुणांक से आप क्या समझते हैं, इसका आंसर हम लोग देख चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे कि पाचन को नियंत्रित करने वाली किन्हीं दो हार्मोन्स के नाम लिखिए और उनके कार्य को भी आप लोग को वर्णन करना।
ठीक है, तो पाचन को नियंत्रित करने वाले कोई दो हार्मोन्स का नाम क्या होता है? तो देखिए दो हार्मोन अगर देखा जाए, ठीक है, तो एक हो गया आपका पेप्सिन, ठीक है, पेप्सिन जो कि स्टमक में पाया जाता है। और पेप्सिन का काम क्या है? पेप्सिन का काम है आपका कि प्रोटीन का पाचन करना, ठीक है। और वहीं पर दूसरा अगर देखा जाए हार्मोन्स, ठीक है ना, दूसरा हार्मोन आप लोग कमेंट कीजिए और उनका कार्य को भी कमेंट करना है, ठीक है ना। पहला हार्मोन्स का नाम हम बता दिए, पेप्सिन होता है, उनका कार्य होता है कि पाचन करना है प्रोटीन का। दूसरा हार्मोन का नाम आप लोग कमेंट कीजिए और उनका वर्क को भी कमेंट करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जैसे कि टेन है कि जिब्रेलिन का मुख्य कार्य क्या है, तो देख लेते हैं जिब्रेलिन का मुख्य कार्य। जैसे कि ये रक्तचाप क्लियर हो गया है, किडनी वाला क्लियर है, बॉल और सॉकेट क्लियर है, ठीक है ना। यहाँ पर जैसे कि जिब्रेलिन का वर्क है कि जिब्रेलिन जो है कोशिका विभाजन तथा कोशिका दीर्घन द्वारा तने को लंबा बनाता है, ये इनका कार्य है, ठीक है। तो कोशिका विभाजन में जिब्रेलिन का काम होता है, पौधों को, पौधे के तना को लंबा करने में जिब्रेलिन, जिब्रेलिन का कार्य होता है, ठीक है। और जिब्रेलिन जैसे कि यहाँ पे और भी दूसरा वर्क दिया है कि जिब्रेलिन जो है हार्मोन का प्रयोग करके बीज रहित फलों का भी उत्पादन किया, किया जाता है, है ना, बीज रहित फलों का उत्पादन जिब्रेलिन हार्मोन का उपयोग करके बना सकते हैं। तो ये हो गया आपका जिब्रेलिन। अब जैसे कि नेक्स्ट है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि सीरा और धमनी में क्या अंतर है, ठीक है, सीरा और धमनी। तो यहाँ पर सीरा और धमनी का अच्छा खासा उदाहरण दिया हुआ क्या है, धमनी से रुधिर यानी कि जो ब्लड होता है हृदय से अंगों की ओर प्रवाहित होता है, ये पहला है। और सीरा में उसका अपोजिट हो गया, सीरा में क्या होता है कि जो रुधिर होता है वो अंगों से हृदय में ट्रांसफ़र होता है, क्लियर है। नेक्स्ट है कि जो धमनी होता है आपका हृदय की धड़कन के कारण उसमें रुधिर रुक रुक कर आर्थिक दबाव है ना के साथ प्रवाहित होता है। लेकिन इसमें सीरा में क्या होता है कि सीरा में जो रुधिर का गति होता है वो एक समान होता है। वहीं पर अगर देखा जाए धमनी की भित्तियाँ मोटी होती है और लचीली होती है, लेकिन सीरा का जो भित्ति होती है पतली होती है, कम लचीली होती है, ठीक है। ये सब आप लोग अपने कॉपी में नोट कीजिए। अब धमनी देखा जाए तो धमनी जो है इनकी आंतरिक गुहा संकरी होती है यानी कि पतला होता है, और सीरा में जो सीरा हो, सीरा का जो गुहा होता है यानी कि जो ट्यूब होता है वो धमनी के रिगार्डिंग थोड़ा सा मोटा होता है, चौड़ा होता है, ठीक है। अगर और भी इसका अंतर देखना है तो इसका बीपी हाई होता है, है ना, इसका ब्लड जो होता है प्रेशर जो होता है हाई होता है, और इसका ब्लड प्रेशर इनके मुकाबले थोड़ा सा लो होता है। इसीलिए तो बोला जाता है सिस्टोल इसमें 120 होता है, इसमें 80 होता है, एक सौ बीस बटे अस्सी है ना ब्लड प्रेशर नापा जाता है।
चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग का है कि जैसे कि अगला क्वेश्चन है कि पौधों और जानवरों में संचारण, है ना, होना क्यों जरूरी है, है ना, या फिर परिवहन होना क्यों जरूरी है, ये अगला क्वेश्चन है। तो देख लेते हैं उसका आंसर, जैसे कि है कि पौधों और जानवरों में परिवहन महत्वपूर्ण है क्योंकि इससे पोषक तत्वों, जल, खनिज आदि की आवाजाही होती है, है ना। परिवहन अगर नहीं होगा, संचारण अगर नहीं होगा तो पोषक तत्व और जल बाद बाकी खनिजों का इधर उधर स्प्रेड नहीं होगा, पूरे बॉडी में नहीं फैलेगा, ठीक है ना। तो फैलाने के लिए जितने भी खनिज है, जितने भी विटामिन है, एनर्जी है, वो पूरे बॉडी में फैलाने के लिए ही परिवहन जरूरी होता है, ठीक है ना, जो उनके शरीर की प्रत्येक कोशिकाओं को जीवित रहने के लिए आवश्यक होता है। तो ये इसका आप, आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अब फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन था और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व था कि धमनी और शिरा में क्या अंतर है, इसको क्लियर किए। नेक्स्ट है कि जंतु में गमन या प्रचलन क्यों आवश्यक है, ठीक है ना, ताकि जितने भी मिनरल्स है, जितने भी विटामिन्स है, जल है, खनिज है, वो सब पूरे बॉडी में स्प्रेड हो सके और कोशिका जीवित रह सके, शरीर के अंदर जितने भी सेल्स है वो जिंदा रह सके, अपने कार्य को ढंग से कर सके, इसके लिए गमन का या फिर प्रचलन का जरूर ज़रूरत होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, जैसे कि प्रोजेस्ट्रॉन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का क्या कार्य है, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का कार्य आप लोग को बताना है। तो देख लेते हैं क्वेश्चन का आंसर, प्रोजेस्ट्रॉन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ये आपका धमनी शिरा क्लियर हो गया। यहाँ पर है आपका प्रोजेस्ट्रॉन। तो प्रोजेस्ट्रॉन एक ऐसा हार्मोन है जो अंडाशय और एस्ट्रोजन ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि यहाँ पर है, है ना, से स्रावित होता है, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन किससे स्रावित होता है? अंडाशय से और एड्रिनल ग्रंथि, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन महिलाओं के शरीर में कई कार्यों को नियंत्रित करता है, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन गर्भ अवस्था के लिए एक जरूरी हार्मोन होता है। यह शरीर के एस्ट्रोजन की मात्रा को भी नियंत्रित करता है। वहीं पर देख लेते हैं ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को गोनेडोट्रोपिक हार्मोन कहा जाता है। तो यहाँ पे अलग से एक क्वेश्चन आ गया कि गोनेडोट्रोपिक हार्मोन किसे कहते हैं, क्लियर है। यहाँ पर बोल रहा है कि जो पूर्वकाल पिट्यूटरी ग्लैंड की कोशिकाओं के समूह द्वारा निर्मित एवं या फिर और जारी किए जाते हैं। तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन किनके द्वारा जारी किया जाता है? पिट्यूटरी ग्लैंड के जरिए। यह प्रमुख हार्मोन में से एक है जो महिला प्रजनन अंगों जो कि अंडाशय और पुरुष प्रजनन अंग जो कि वृषण के कार्यों को नियंत्रित करके प्रजनन प्रणाली को नियंत्रित करता है, ठीक है। यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन जो है वो अंडोत्सर्ग या फिर शुक्राणु जनन को करवाने में या फिर उनके, उनको कंट्रोल करने में मदद करता है। और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन स्रावित कहाँ से होता है? तो पिट्यूटरी ग्लैंड से, ठीक है। पिट्यूटरी ग्लैंड जो कि मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, जो हमारे मध्य ब्रेन में पाया जाता है। अब हम लोग आ जाते हैं फिल इन द ब्लैंक्स में। चलिए, तो क्वेश्चन जैसे कि यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, ध्यान से देखिए फिल इन द ब्लैंक्स को। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है आपका कि सोमेटोट्रोपिक हार्मोन को डैश हार्मोन कहा जाता है। तो सोमेटोट्रोपिक हार्मोन को ग्रोथ हार्मोन भी कहा जाता है, ठीक है, वृद्धि हार्मोन भी कहा जाता है। तो आप लोग कॉपी में नोट कीजिए ग्रोथ हार्मोन या फिर वृद्धि हार्मोन। क्वेश्चन नंबर जैसे कि यहाँ पे सेकंड है कि डैश ग्रंथि चयापचय को नियंत्रित करता है। तो चयापचय को कौन नियंत्रित करता है? बीपी को कौन नियंत्रित करता है? तो थायराइड, ठीक है ना, यहाँ पे हो जाएगा थायराइड। थायराइड जो ग्लैंड है, जो ग्रंथि है, वो चयापचय को नियंत्रित करती है, राइट। क्वेश्चन नंबर थ्री है प्रोजेस्ट्रॉन डैश हार्मोन है। तो प्रोजेस्ट्रॉन जो होता है वो सेक्स हार्मोन होता है, ठीक है, जनन हार्मोन होता है। नेक्स्ट, इंसुलिन डैश कोशिकाओं द्वारा स्रावित होती है। तो इंसुलिन जो है वो बीटा कोशिका द्वारा स्रावित होती है, ठीक है। और अल्फा जो है, सॉरी, अल्फा जो है वो ग्लूकागोन है ना, अल्फा सेल ग्लूकागोन नाम का हार्मोन को स्रावित करता है और बीटा जो है वो इंसुलिन को स्रावित करता है। और ये अल्फा, बीटा और गामा किसमें पाया जाता है? अग्नाशय में पाया जाता है, ठीक है, अग्नाशय में। तो इंसुलिन जो है वो बीटा, ठीक है ना, बीटा कोशिका में पाया जाता है, बीटा कोशिका द्वारा स्रावित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है पांचवा number, dash three F hormone कहलाता है। तो किसको थ्री एफ हार्मोन कहेंगे? तो एड्रीनलिन को, ठीक है, एड्रीनलिन, एड्रीनलिन जो ग्लैंड है, जो ग्रंथि है, उसको एड्रीन सॉरी एड्रीनल ग्लैंड से एड्रीनलिन हार्मोन स्रावित होती है। तो एड्रीनलिन हार्मोन को एफ थ्री हार्मोन कहेंगे, ठीक है। और भी एड्रीनलिन हार्मोन को और भी तीसरे नाम से जाना जाता है, उनको बोला जाता है इमरजेंसी हार्मोन, है ना। एड्रीनलिन हार्मोन को इमरजेंसी हार्मोन के भी नाम से जाना जाता है, या फिर फोई और फाइट के नाम से भी जाना जाता है, एफ थ्री हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एड्रीनलिन। एड्रीनलिन हार्मोन जो है वो किससे स्रावित होता है? तो एड्रीनल ग्लैंड से, राइट, एड्रीनल ग्लैंड। चलिए, एड्रीनल ग्लैंड कहाँ पाया जाता है? तो वृक्कों में पाया जाता है। वृक्क के ऊपर में कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, उससे एड्रीनल एड्रीनलिन ग्रंथ एड्रीनलिन हार्मोन उससे स्रावित होता है, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हैच एवं स्केल पाथवे का संचित्र वर्णन करना है। तो हैच हैच एवं स्केल पाथवे देख लेते हैं क्या होता है हैच और स्केल पाथवे। जैसे कि ये आपका हो गया हैच तथा स्केल पाथवे। तो हैच तथा स्केल पाथवे को सी फोर चक्र भी कहा जाता है। इसमें है कि ऐसे पादप जिनमें कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण एक या चार कार्बन वाले अस्थायी यौगिक के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका हैच और स्केल पाथवे। इसमें क्या होता है कि सी फोर जो है पादप कहलाता है या सी फोर चक्र के पादप कहलाता है, तथा ऐसे अवशोषित कार्बन डाइऑक्साइड, लिखा हुआ कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज का निर्माण की प्रक्रिया को सी फोर चक्र के नाम से जाना जाता है। तो इतना दूर तक काफ़ी हो गया ये। और भी जैसे कि नीचे है, अगर कम आए तो इसको भी लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर है कि सी फोर चक्र को सर्वप्रथम मक्का में सन 1964 में कैपली लोक नाम का वैज्ञानिक द्वारा खोजा गया था। चलिए, और नेक्स्ट जैसे कि यहाँ पर है कि इस वैज्ञानिक के द्वारा यह पता लगा लगाया गया कि अवशोषित कार्बन डाइऑक्साइड को तीन कार्बन वाले अस्थायी यौगिक पीजीए के द्वारा ग्रहण ना करके चार कार्बन वाले अस्थायी यौगिक, ठीक है ना, अस्थायी यौगिक ऑक्सेलो, ठीक है, एसिटिक अम्ल के द्वारा या फिर ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल के द्वारा ग्रहण किया जाता है। तो ये इतना काफ़ी है बनाने के लिए। अगर पाँच मार्क्स का है तो इतना आप लोग को लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। इसको बढ़िया तरीके से स्क्रीनशॉट मारिए या फिर इसको अपने कॉपी में नोट डाउन कीजिए। यहाँ जो कट गया था पीछे तरफ उसको हम बता दिए हैं, ठीक है ना। वीडियो को बढ़िया तरीके से सुन करके लिखिएगा जो कट गया वो। चलिए, ये इतना काफ़ी है, इतना दूर तक आपका काफ़ी है, इतना दूर तक लिखना है। अगर फाइव मार्क्स का है तो फाइव या थ्री मार्क्स। चलिए अब अगला क्वेश्चन अगेन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका मनुष्य के आहार नाल, ठीक है। मनुष्य के आहार नाल का नामांकन चित्र आपको बनाना है। तो चित्र को बना करके और फिर उसको क्या करना है, थोड़ा सा डिटेल्स भी दे देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के श्वसन तंत्र का सचित्र वर्णन करना है। मनुष्य का आहार नाल का सिर्फ चित्र बनाना है, इसमें क्या करना है, पूरा वर्णन करना है। तो दोनों को देख लेते हैं।
आहार नाल में बहुत ज़्यादा बताना नहीं है, सिर्फ सिर्फ पिक्चर को क्या करना है, ड्रॉ करना। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत हम लोग देख लेते हैं आहार नाल के जरिए। ये आपका जीव है, ठीक है ना, जीव व जीव। तो जीव का पाचन नाल या आहार नाल, जिसको डाइजेस्टिव और एलिमेंट्री कैनाल बोलेंगे, 25 से 30 फुट की लंबी नाल होती है, है ना, नली होती है, जो मुंह से लेकर के मलाशय या गुदा के अंत तक विस्तृत होती है, ठीक है। बोला है कि इसमें एक सशक्त लंबी नली है जिसमें आहार मुख की प्रविष्ट होने के पश्चात ग्रासनाल, मतलब इसमें जितने ऑर्गेन है, अंगक है, सबके बारे में बताया गया है कि ग्रासनाल, ठीक है, जिसको फूड पाइप बोला बोला जाता है, अमाशय होता है, ग्रहणी होता है, क्षुद्रांत होता है, बृहदांत, क्षुद्रांत का मतलब होता है स्मॉल इंटेस्टाइन, बृहदांत का मतलब होता है बिग इंटेस्टाइन, मलाशय होता है, ठीक है ना, और एनस होता है, गुदा होता है, नाम का अवयवों में होता हुआ, है ना, गुदा द्वार से मल के रूप में बाहर निकल जाता है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस डाइजेस्टिव सिस्टम का शॉर्ट फॉर्म में बताया गया है। अब यहाँ जैसे कि एक एक करके हम लोग पिक्चर को देखेंगे। ये आपका जैसे कि मुंह है, है ना, मुंह में क्या होता है, तालू होता है, अली जीवा होता है, जीभ होता है और दांत होता है, ठीक है। अली जीवा ये हो गया आपका सलाइवरी ग्लैंड जिसको बोला जाता है, जिससे सलाइवा निकलता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखा जाए तो इसको बोला जाता है ग्रसनी और इसको बोला जाता है ग्रास नली यानी फूड पाइप, राइट। ये सब जितना भी है ये सब आपका सलाइवरी ग्लैंड का भाग है। सलाइवरी ग्लैंड तीन प्रकार का, तीन भागों में पाया जाता है, उसका नाम यहाँ पे दिखाया गया है। लार ग्रंथि जिसको बोला जाता है, जिससे लार निकलता है, ठीक है, टाइलिन नाम का लार, P T Y L I यानी टाइलिन। चलिए अब आगे देख लेते हैं यहाँ पर, जैसे कि ये आपका हो गया यकृत, हमारे बॉडी का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन जो है वो यकृत है, ठीक है। ये आपका हो गया अमाशय, यहाँ पर दिख रहा है आप लोग को, ये है, इस भाग को बोलेंगे पित्ताशय, जहाँ पित्त का निर्माण होता है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग को दिख रहा होगा ये अंदर वाला भाग, अंदर वाला जो भाग है इसी को बोलेंगे अग्नाशय, जिसमें अल्फा सेल, बीटा सेल और गामा सेल रहता है। अल्फा बीटा गामा सेल से अग्नाशय बना हुआ है। अब बात किया जाए तो ये जो ग्रीन वाला पार्ट है ये हो गया आपका बृहदांत, है ना, बड़ी आंत, ये हो गया आपका छोटी आंत, ठीक है। नीचे हो गया, ये हो गया आपका आ, मलाशय और ये हो गया आपका गुदा। और यहाँ पर इसको जो बोलेंगे अपशिष्ट पार्ट है, ठीक है, अपशिष्ट पार्ट है जिसको बोलेंगे परिशिष्ट। चलिए अब आगे देख लेते हैं इसमें जैसे कि अब नेफ्रॉन के बारे में, ठीक ना, यहाँ पे हम लोग उत्सर्जन तंत्र है तो उत्सर्जन तंत्र के बारे में जो कुछ भी है उसको पहले बढ़िया तरीका से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका उत्सर्जन तंत्र के बारे में आपको विस्तार से व्याख्या करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रत्येक गुर्दे मतलब कि वृक्क के भीतर अनुमानित 10 लाख सूक्ष्म नेफ्रॉन होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर, खून का छानना छानन इसी क्षेत्र के भीतर भी होता है, है ना। मतलब कि इस नेफ्रॉन में मतलब कि जो वृक्क होता है इसमें खून, जितने भी गंदा खून होता है इसी में फिल्टर होता है। प्रत्येक नेफ्रॉन में वाहिकाओं का एक गुच्छा होता है जिसमें ग्लोमेरुलस कहते हैं, है ना। एक गुच्छा होता है, कटोरा लाइक स्ट्रक्चर गुच्छा होता है जिसको ग्लोमेरुलस बोला जाता है। वो किसमें पाया जाता है? नेफ्रॉन के अंदर में, ठीक है ना। ये वृक्क के अंदर में नेफ्रॉन पाया जाता है और उस नेफ्रॉन के अंदर में ये ग्लोमेरुलस पाया जाता है, ठीक है ना। एक कप के आकार की थैली प्रत्येक ग्लोमेरुलस से घिरी होती है या फिर घिरे रहते हैं, जिसे वोमेन्स कैप्सूल कहते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग स्ट्रक्चर को देख करके अच्छी तरीके से समझना है। सबसे पहले नेफ्रॉन का एक स्ट्रक्चर को लेना है और फिर जो हम बोल रहे हैं उस चीज़ को मैच करके बढ़िया तरीका से देखना है, ठीक है। बोल रहा है कि जो रक्त ग्लोमेरुलस के माध्यम से बहते हैं वे बहुत दबाव में होते हैं, इसी वजह से वोमन कैप्सूल में ग्लोमेरुलस पानी, ग्लूकोज और यूरिया प्रवेश कर जाती है। और फिर बोल रहा है कि रक्त में रक्त में सफ़ेद रक्त कोशिकाएं, लाल रक्त कणिकाएं या फिर कोशिकाएं और प्रोटीन रहते हैं। जैसे जैसे रक्त वाहिकाओं के माध्यम से रक्त का बहाव जारी रहता है वह गुर्दे से छोटी छोटी नलिका में वापस लिपट जाता है और इसी दौरान पुनः अवचूषण होता है, मतलब कि वापस से मतलब कि फिल्ट्रेशन का प्रोसेस होता है। ऐसा नहीं कि फिल्टर एक बार होता है, ब्लड का फिल्टर एक बार नहीं होता है, दो तीन बार ब्लड का फिल्टर होता है तब जा कर के यूरिया का निर्माण होता है, ठीक है ना। इन सबको आप लोग बढ़िया तरीका से लिख करके और फिर याद करना है, ठीक है। इतना दूर तक आपका है, देख लेते हैं पिक्चर। ये अधिवृक्क ग्रंथि यहाँ पर होता है, देखिए, ठीक है, एड्रिनल ग्लैंड इनको बोला जाता है, जो किडनी के ऊपर रहता है। और ये आपका किडनी है जो कि बीम बीम शेप का होता है और इस किडनी के अंदर में अधिवृक्क के अंदर में नेफ्रॉन पाया जाता है, ठीक है। जिस तरह से मनुष्य का जो छोटी इकाई कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई उसको कोशिका बोलेंगे ना, उसी तरह वृक्क की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को नेफ्रॉन बोलेंगे। और नेफ्रॉन के अंदर में पाया जाता है ग्लोमेरुलस, और ग्लोमेरुलस के अंदर में पाया जाता है वोमन्स कैप्सूल, और उन्हीं वोमेन्स कैप्सूल में ही ब्लड का फिल्टर होता है और यूरिया के फॉर्म में बन करके फिर इन नलिकाओं में यूरिया का फॉर्मेशन होकर इन नलिकाओं में फिर नीचे आता है, ब्लडर में वो जमा होता है। अब ब्लडर में जमा होने के बाद मूत्राशय में जमा होने के बाद मूत्र मार्ग के जरिए फिर वो बाहर निकलता है। क्लियर है? तो ये हो गया पूरा का पूरा उत्सर्जन तंत्र। अब जैसे कि अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, बहुत ज़्यादा और क्वेश्चन नहीं बाकी बचा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट, ठीक है ना, नाइनटीन नंबर है, मछली है, मेंढक है, मधुमक्खी है या फिर मक्खी है तथा पंछी का प्रचलन अंग तथा अमीबा दिया है, युगलिना दिया है या फिर पैरामीशियम के प्रचलन अंगों का नाम आप लोग को बताना है, ठीक है। तो जितना हो सके यहाँ पर हम क्लियर किए हैं प्रचलन अंग का नाम देख लेते हैं। जैसे कि प्रचलन अंग का नाम यहाँ पर त्वचा, केचुआ, तो केचुआ त्वचा से अपना क्या करता, माइग्रेट करता है एक जगह से दूसरी जगह या फिर जिंदा रहता है। अब मछली जो है वो गिल्स के जरिए, मगरमच्छ जो है, मच्छर जो है मच्छर जीव के जरिए, मानव जो है फेफड़ा के जरिए। बाद बाकी जो छूट गया है वो आप लोग क्या करना खुद से या फिर नेट में सर्च करके बना लीजिएगा। थोड़ा सा इसमें डिटेल से भी दिया हुआ है कि श्वसन एक चयापचय प्रक्रिया है, ठीक है, जिसके जरिए वो जिंदा रहता है, जो जो सभी जीवों में होती है। इस प्रक्रिया में मुख्य रूप से ऊर्जा का संश्लेषण, ऑक्सीजन का सेवन और जटिल कार्बन पदार्थों के ऑक्सीजन से कार्बन डाइऑक्साइड में या फिर कार्बन डाइऑक्साइड की मुक्ति शामिल है इसमें, ठीक है। मतलब कि सांस का लेना, फिर एटीपी का बनाना, मतलब एनर्जी का बनाना या फिर ऊर्जा का संश्लेषण करना और वापस से सी ओ टू को बाहर निकालना, ये प्रोसेस श्वसन के चयापचय प्रक्रिया में शामिल होता है, ठीक है। केचुआ अपनी त्वचा में मौजूद छिद्रों की मदद से सांस लेती है। मच्छर जो है वो आमतौर पर आँखों के पीछे मौजूद स्पाई स्पायरेट्स की मदद से सांस लेती है, ठीक है। तो बात बाकी आप लोग को बताना है कि पैरामीशियम वगैरह हो गया, यूग्लीना वगैरह हो गया, वो किस प्रकार से श्वसन की क्रिया करती है, ठीक है। तो मिलते हैं आज के लिए इतना ही, थैंक यू.